नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I am back with another series of papers जो कि है IB acio का जो एग्जाम हुआ था, intelligence bureau ministry of home affairs के अंदर आता है। और एमएचए का रिलेटेड कोई कार्य हो वो मैं ना करूँ तो ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि अपनी पेरेंट मिनिस्ट्री है। ठीक है, तो चलो मजाक अपार्ट, बट हाँ ये है कि पेपर अच्छा होता है। और मैथमेटिक्स के इसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं। ट्वेंटी में से हम ऐसा मान सकते हैं कि पाँच से सात प्रश्न थोड़ा टिपिकल होते हैं, मतलब पाँच से सात प्रश्न थोड़े डिफरेंट टाइप के, मतलब कॉन्सेप्ट सेम लगेगा बट हाँ कैलकुलेटिव होते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगता है। बाकी के दस प्रश्न ऐसे होते हैं जो एक एक मिनट में हो जाएंगे, और बाकी के जो पाँच प्रश्न या तीन से पाँच प्रश्न बचते हैं वो बीस से तीस सेकंड वाले होते हैं। तो ओवरऑल पेपर का जो लेवल होता है वो आपके ये पाँच सात प्रश्न नहीं डिसाइड करते, ये पाँच सात प्रश्न आपको टॉपर बनाते हैं। बाकी के ये जो पेपर, मतलब ये जो पंद्रह प्रश्न होते हैं ये पेपर का लेवल डिसाइड करते हैं। कुछ लोग यही चिल्लाने लग जाते हैं कि पाँच से सात प्रश्न ये वाले देख के कि पेपर बहुत टफ था। नो डाउट टफ होता है कंपेरेटिवली, और SSC की तरह पेपर ऐसे आम घास नहीं सेट होता है, अच्छा पेपर सेट करते हैं, पाँच से सात प्रश्नों को अच्छे से उठाते हैं, कई सारे कैलकुलेशन, कई सारे कॉन्सेप्ट डालते हैं, और इस वजह से पेपर थोड़ा आपको टिपिकल लगेगा। अगर आप शुरू से देखेंगे एक दो तीन चार पाँच प्रश्न तो आपको लगेगा सारे टफ ही आए हैं, बट बाद में आपको बहुत हलवा हलवा से भी प्रश्न देखने में आएंगे। तो चलो पहले प्रश्न पर आते हैं। थोड़ा सा टाइम लेके बैठिएगा क्योंकि प्रश्न अच्छे हैं, क्वेश्चंस अच्छे हैं, लेवल अच्छा है, तो थोड़ा टाइम लगेगा और कॉन्सेप्ट को समझते हुए बेसिक कॉन्सेप्ट्स को, ट्रिक्स को, सारी चीज़ों को समझेंगे। तो चलो इस सीरीज़ का श्री गणेश करते हैं। तो एक बार राम का नाम लेते हुए, माँ सरस्वती का नाम लेते हुए ये सीरीज़ स्टार्ट करते हैं। कोशिश रहेगी कि जितनी जल्दी हो पाए इस सीरीज़ को ख़त्म किया जाए, ताकि जो लोग SSC, CGL, CPO, CHSL, MTS जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या कोई भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें मैथमेटिक्स आता है तो उनके लिए उपयोगी हो। तो चलो शुरू करते हैं, पहले प्रश्न पे आ जाते हैं। पेन कॉपी उठा लेना। प्रश्न अच्छा है, बहुत सुंदर प्रश्न है, पहला ही प्रश्न है और घबराना नहीं है। ठीक है, जानकी देवी हैं कोई, वो अपना घर हर दिन सात पचपन पे छोड़ती हैं और नौ पच्चीस पे पहुंच जाती हैं। ये क्लियर हो गया, यानी उनको यूजुअल टाइम कितना लगता है, सात बज के पचपन मिनट से नौ बज के पच्चीस मिनट पे, यानी पाँच मिनट इधर और एक घंटे पच्चीस मिनट इधर, पाँच मिनट बाद आठ बज जाएंगे, अब आठ से नौ पच्चीस यानी एक घंटे पच्चीस, ये टोटल उनको एक घंटे तीस मिनट लगते हैं, एक आध तीस मिनट लगते हैं, यानी नब्बे मिनट लगते हैं। बोलो क्लियर है? हम कह सकते हैं मिनट में कैलकुलेट करते हैं, यानी उनको यूजुअल नब्बे मिनट लगता है। ठीक है, लेकिन एक दिन क्या होता है कि वो निकलती तो उतने बजे है, लेकिन वो नौ बज के बीस मिनट तीस सेकंड पे पहुंच जाती है, यानी एक घंटे पाँच मिनट और बीस मिनट तीस सेकंड, यानी कि देखो पाँच मिनट इधर और एक घंटे बीस मिनट या एक घंटे साढ़े बीस मिनट, यानी कि कितना लगता है, एक घंटे साढ़े पच्चीस मिनट लगता है। एक घंटे साढ़े पच्चीस मिनट कहने का मतलब कि <coughs> एक घंटे पच्चीस मिनट तीस सेकंड लगता है, यानी कि एक घंटे पच्चीस मिनट यानी कि पिचासी, पिचासी पॉइंट पाँच मिनट लगता है, पिचासी पॉइंट पाँच मिनट उस दिन उन्हें लगता है।
बोलो क्लियर है? अब हम पहले स्टेटमेंट पे आते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि जानकी ने तीन बटे दस दूरी छः बटे सात स्पीड से और रेस्ट डिस्टेंस सात बटे छः स्पीड से ट्रेवल करी। अगर इससे हमें यही प्रूव होता है तो ये स्टेटमेंट सही हो जाएगा। देखो जानकी तीन बटे दस हिस्सा, तीन बटे दस हिस्सा किस स्पीड से? छः बटे सात स्पीड से। बचा कितना? सात बटे दस हिस्सा किस स्पीड से? सात बटे छः स्पीड से। अगर तीन बटे दस हिस्सा छः बटे सात स्पीड से ट्रेवल करेंगे तो टाइम इतना गुना लगना चाहिए। तीन बटे दस ये हो गया दूरी का और ये हो गया स्पीड का, तो दूरी बटे स्पीड, और ऐसे सिमिलरली दूरी बटे स्पीड, यानी कि जो टाइम लगेगा एक्चुअल वो इतना टाइम्स लगेगा ओरिजिनल टाइम का, क्योंकि तीन बटे दस को छः बटे सात से चलेंगे तो इतना गुना ये टाइम लगेगा, और सात बटे दस को सात बटे छः से चलेंगे तो इतना टाइम, इतना गुना टाइम इधर लगेगा, यानी दोनों जोड़ेंगे तो जो आएगा वो फैक्ट फ्रैक्शन आएगा या फैक्टर आएगा ओरिजिनल टाइम का, ठीक है, कि ओरिजिनल टाइम का कितना गुना उनको लगा होगा। तो तीन बटे दस हिस्से को ऐसे मानो, देखो मान लो कि दस किलोमीटर टोटल दूरी थी, मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ, दस किलोमीटर टोटल दूरी थी, ठीक है, और वो पहले बयालीस से जाती थी, तो दस किलोमीटर का तीन बटे दस हिस्सा यानी तीन किलोमीटर वो कितने से गई? छः बटे सात, इसके छः बटे सात से यानी कि छत्तीस से गई, तो इतना टाइम लगा होगा। और प्लस में बाकी बचा कितना? सात, कितने से गई? सात बटे छः हिस्से से, सात बटे छः हिस्से यानी उनचास से गई, यानी कि टोटल टाइम कितना लगा? एक बटे बारह हिस्सा और प्लस एक बटे सात हिस्सा। ये किसका? एक बटे बारह धन एक बटे सात, ओरिजिनल टाइम का, किसका? दस बटे बयालीस का। ये सिंपल सा फ्रैक्शन होता है। हमें दिया गया दूरी दी नहीं है, चाल दी नहीं है, तो हमें फ्रैक्शन में, और फ्रैक्शन हमेशा फैक्टर देते हैं, यानी कितना गुना टाइम लगा होगा। तो तीन बटे दस हिस्से को अगर छः बटे सात गुना स्पीड से जाएंगे तो हमारा टाइम कितना लगेगा? हम कह सकते हैं तीन बटे दस गुणे पलट दो और गुणा कर दो सात बटे छः, और इसे सात बटे दस को छः बटे सात से गुणा कर दो, यहाँ पे बीच में प्लस का साइन लगा दो, तो देखो तीन दूनी छः और सात से सात कट गया छः बटे दस, यानी सात बटे बीस धन छः बटे दस, सात बटे बीस धन छः बटे दस का मतलब हो गया सात बटे बीस धन बारह बटे बीस, यानी उन्नीस बटे बीस गुना टाइम लगता है। उन्नीस उन्नीस बटे बीस गुना किसका? नब्बे मिनट का। अब देखो उन्नीस बटे बीस गुना नब्बे मिनट का कितना है, अगर हम नब्बे करेंगे तो हो जाएगा ये कटा ये कटा, उन्नीस नौ एक सौ इकहत्तर बटे दो, यानी कि पचासी पॉइंट पाँच मिनट, यानी पचासी पॉइंट पाँच मिनट लगा लगना चाहिए। कितना टाइम हमें दिया गया था लगता है पचासी पॉइंट पाँच, यानी पहले स्टेटमेंट के हिसाब से हमारा जो टाइम है दोनों सही आ रहा है, यानी पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। बोलो क्लियर? यानी पहला स्टेटमेंट हमारा करेक्ट हो गया, दूसरे स्टेटमेंट से आपको और क्लियर होगा, ठीक है। पहला स्टेटमेंट क्लियर हुआ, अब दूसरे स्टेटमेंट पे आते हैं मेरे भाई, ठीक है। पहला स्टेटमेंट क्लियर हो गया सबको, चलो अब दूसरे स्टेटमेंट पे आ जाते हैं, यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। <clears throat> दूसरा स्टेटमेंट पाँच बटे आठ हिस्सा पाँच बटे चार क्या करना है आपको, पाँच बटे आठ गुणे चार बटे पाँच कर देना। पाँच बटे आठ गुणे चार बटे पाँच करोगे तो एक बटे दो आ जाएगा। पाँच बटे आठ गुणे चार बटे पाँच, और बचा कितना, तीन बटे आठ। तीन बटे आठ को किससे जाना है, पाँच बटे छः से, तो तीन बटे आठ गुणे छः बटे पाँच लिख लेंगे। तो तीन बटे आठ गुणे छः बटे पाँच यानी अट्ठारह बटे चालीस। अट्ठारह बटे चालीस को क्या लिख सकते हैं, नौ बटे बीस, नौ बटे बीस। अब इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे दस और यहाँ नौ, उन्नीस बटे बीस गुना टाइम लगना चाहिए। अभी हमने प्रूव किया था कि उन्नीस बटे बीस गुना इसका पचासी पॉइंट पाँच होता है, यानी दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। अब आते हैं तीसरे स्टेटमेंट। तीसरे स्टेटमेंट में कहा कि सात बटे नौ हिस्सा पाँच बटे छः स्पीड से, सात बटे नौ अगर पाँच बटे छः स्पीड से जाएंगे तो टाइम कितना लगेगा, सात बटे नौ गुणे इसको पलट दो पाँच बटे छः को छः बटे पाँच, इतना गुना प्लस अब बचा कितना, सात बटे नौ हिस्सा ट्रेबल हो चुका है, यानी बचा दो बटे नौ हिस्सा। किससे जाना है, बीस बटे तीन स्पीड से। बीस बटे तीन स्पीड से जाने पर कितना टाइम लगेगा, तीन बटे बीस से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो ये हो गया तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, यानी ये चौदह बटे पंद्रह इधर हो गया, प्लस तीन तिया नौ दो धाम, यानी कि एक बटे तीस इधर हो गया। अब इसको सॉल्व करोगे तो चौदह दूना अट्ठाईस, एक उनतीस बटे तीस गुना। आपने कहा था उन्नीस बटे बीस गुना टाइम लगता है, ना कि उनतीस बटे तीस, तो स्टेटमेंट थ्री नहीं सही है। तो कौन से दोनों स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट और सेकंड। तो आपका कौन सा स्टेटमेंट सही हो गया, थर्ड वाला, नहीं फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट सही है, थर्ड स्टेटमेंट नहीं सही है। क्यों? क्योंकि टाइम बराबर नहीं आ रहा। तो आपको अब एग्जाम में दिखा प्रश्न ऐसा, तो आपको क्या काम करना है, तीन बटे दस हिस्से को सात बटे छः से गुणा कर देना है, प्लस सात बटे बचा कितना, सात बटे दस, इसको किससे गुणा करना है, सात बटे छः को पलट के छः बटे सात से। यहाँ पे आपको दिखा इक्कीस बटे साठ, सात से काट दो, छत्तीस बटे सात, ये कितना हो गया सत्तावन बटे साठ, यानी उन्नीस बटे बीस। उन्नीस बटे बीस हिस्सा कितना हो गया, पचासी पॉइंट पाँच। ऐसे आपको एग्जाम में सॉल्व करना है, ठीक है। बोलो क्लियर हो गया। चलो अगले प्रश्न। ये प्रश्न उसके लिए जिसको मैथमेटिक्स थोड़ा सा समझना है, ठीक है। कैलकुलेशन बहुत है बट दिमाग आराम से लगाएंगे तो आराम से होगा प्रश्न, ठीक है। ज़्यादा दिमाग दौड़ाने की भी ज़रूरत नहीं है, शांति से करना है तो हो जाएगा। क्या कहा गया, लास्ट फाइनेंशियल ईयर में इनकम जो विराज और रोहन की थी वो एम रेशियो एन के रेशियो में थी। यहाँ पे लिखते हैं विराज और यहाँ पे लिखते हैं रोहन। इनकी इनकम जो है एम रेशियो एन के रेशियो में थी, यानी कि एम ए अगर इनकी थी तो एन ए इनकी थी, ठीक है। ये इनकम की बात हुई। फिर बात की गई एक्सपेंडिचर जो है उनका वो पी रेशियो एन के रेशियो में था, यानी पी बी अगर इनका था तो एन बी इनका था। बी और ए इस वजह से रखा क्योंकि अगर देखो ए लेते तो इनकम और एक्सपेंडिचर यहाँ पे बराबर हो जाता है, ठीक है। अब क्या कहा गया कि विराज की जो इनकम है लास्ट ईयर की तुलना में क्यू परसेंट बढ़ी है, यानी एम ए से क्यू परसेंट बढ़ने का मतलब M A into hundred plus Q by hundred हो जाएगा। बोलो क्लियर है, करंट ईयर की इनकम। और एक्सपेंडिचर जो है वो टू क्यू परसेंट से बढ़ गया, यानी एक्सपेंडिचर पी बी से बढ़ के hundred plus two Q by hundred हो गया। बोलो क्लियर है। ये इनकम और एक्सपेंडिचर इस साल के लिए बात की गई, ठीक है।
जबकि दूसरे वाले भाई साहब की बात की गई कि इनकी इनकम तो आर परसेंट से बढ़ती है, यानी इनकी income N A into N A into hundred plus R by hundred होती है, जबकि expenditure N B into hundred plus expenditure कितने परसेंट से बढ़ता है, एस परसेंट, यानी N B into hundred plus S बटे हंड्रेड हो जाता है। फिर एक चीज़ और कहा गया कि करंट मंथली सेविंग विराज और रोहन की यू और वी है। विराज की करंट सेविंग कितनी हो जाएगी, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, ये बराबर यू दे दिया गया, और इनके लिए इनकम माइनस एक्सपेंडिचर ये बराबर बी दे दिया गया। और जबकि कहा गया कि रोहन की लास्ट ईयर सेविंग टी थी, रोहन की लास्ट ईयर इनकम थी एन ए, एक्सपेंडिचर था एन बी, तो इसका सेविंग हो जाएगा ये बराबर टी। अब आप देखो कहा कि which of the following is correct in respect of question and statements given below. आपको दिया गया P Q R S T U V की वैल्यू और उस पर कौन सा सेटिस्फाई हो रहा है। तो आपके पास तीन इक्वेशन बने, एक ये, एक ये और एक ये। आपने कहा इन तीनों इक्वेशंस में बहुत सारे वेरिएबल हैं, मैंने कहा नहीं, आपको M N P Q R S T U V सबकी वैल्यू दी गई, बस ए और बी यानी दो इक्वेशन तीन वेरिएबल हैं, यानी कि दो से हम वैल्यू फाइंड करेंगे, तीसरे में वैल्यू रख के अगर सेटिस्फाई हो रहा है तो हमारा आंसर सही है, अदरवाइज गलत है। तो एक मैं कर दे रहा हूँ, एक आप कर लेना, ठीक है। देखो एक इक्वेशन आपका ये है, <clears throat> एक इक्वेशन ये है, दूसरा इसके बगल में लिखा वाला ये वाला है और तीसरा वाला ये है। तो हम वैल्यू इन दोनों से फाइंड करके इसमें रख रख के चेक करेंगे। चलो देखो m की वैल्यू क्या है मेरे भाई, m की वैल्यू आठ है, तो यहाँ पे कितना लिखा है आठ ए इंटू क्यू की वैल्यू कितनी है, क्यू की वैल्यू पे फोकस करेंगे बारह पॉइंट पाँच, बारह पॉइंट पाँच परसेंट कोई चीज़ देखो पहले कितना था आठ ए था, बारह पॉइंट पाँच परसेंट बढ़ जाएगा यानी नाइन ए हो जाएगा, तो ये लिखा है नाइन ए माइनस, देखो कोई चीज़ आठ बी था, सॉरी कितना था पी बी, पी की वैल्यू कितनी है यहाँ पे देखो तीसरे जगह पे चार, यानी कि चार बी था कोई चीज़ और वो कितना बढ़ गया अभी देखो two A two Q percent बढ़ा है, टू क्यू परसेंट यानी कि पच्चीस परसेंट बढ़ा है, क्योंकि वैल्यू बारह पॉइंट पाँच है तो टू क्यू मतलब पच्चीस परसेंट, चार बी पच्चीस परसेंट बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा पाँच बी, यानी nine A minus five B आपको दिया गया है किसके बराबर यू के। यू की वैल्यू कौन सी है देखो यू की वैल्यू अट्ठावन हज़ार, यहाँ पे लिख देते हैं अट्ठावन हज़ार, अट्ठावन के। दूसरा स्टेटमेंट देखिएगा, दूसरे स्टेटमेंट में लिखा है एन, दूसरे स्टेटमेंट में एन ए, एन की वैल्यू कितनी दी गई, एन की वैल्यू आप देख पा रहे होंगे कि दूसरी जगह पे पाँच, कोई चीज़ पाँच ए था वो कितना बढ़ा आर परसेंट से, आर की वैल्यू कितनी है देखो आर की वैल्यू कितनी है चालीस, आर की वैल्यू चालीस है, देखो आर की वैल्यू चालीस है, यानी कि पाँच ए था चालीस परसेंट बढ़ गया, यानी कि सात ए हो गया माइनस पाँच बी था एस परसेंट बढ़ गया, एस का देखो बीस है, यानी कि पाँच बी था बीस परसेंट बढ़ गया, यानी ये छः बी हो गया, ये बराबर कितना दिया गया वी, वी की वैल्यू कितनी दी गई चौबीस के, <clears throat> ठीक है। यहाँ से वैल्यू निकाल लो, किसकी वैल्यू निकलेगी, किसकी वैल्यू निकलेगी, यहाँ से वैल्यू निकलेगी ए और बी की। ए और बी निकालने के लिए क्या काम करना पड़ेगा, यहाँ पे गुणा करेंगे छः से, यहाँ पे गुणा करेंगे पाँच से और दोनों को घटा देंगे। तीसरा इक्वेशन भी बना लेते हैं हम। तीसरा इक्वेशन अगर बनाएंगे तो N A minus N B बराबर टी है। एन की वैल्यू कितनी दी गई है, एन की वैल्यू देखो यहाँ पे पाँच, यानी पाँच ए माइनस पाँच बी बराबर टी की वैल्यू कितनी है, टी की वैल्यू यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दस हज़ार, यानी ये दस के के बराबर आनी चाहिए। पाँच ए माइनस पाँच बी बराबर दस आना चाहिए, यानी हम कह सकते हैं कि पाँच ए माइनस पाँच बी बराबर दस, यानी ए माइनस बी बराबर दो हज़ार आना चाहिए, दो हज़ार आना चाहिए, ये आपको लाना है, ठीक है। अब देखो <clears throat> अगर हम यहाँ से सॉल्व करेंगे तो यहाँ से छः नवाई चौवन या पाँच सते पैंतीस, घटेगा कितना हो जाएगा उन्नीस से, यही तो हो जाएगा। चौवन में से पैंतीस घटेगा उन्नीस हो जाएगा, ये बराबर कितना हो जाएगा छः गुणे अट्ठावन यानी कि तीन सौ अड़तालीस हो जाएगा, और पाँच गुणे चौबीस एक सौ बीस हो जाएगा। अगर घटाओगे तो कितना आ जाएगा दो सौ अट्ठाईस हो जाएगा, यानी कि ए उन्नीस से बराबर दो सौ अट्ठाईस, यानी ए बराबर हो जाएगा बारह के के बराबर, ए बराबर बारह के, ए बराबर बारह के हम कहीं पे वैल्यू रख देते हैं, यहाँ पे चलो रख देते हैं दूसरे वाले इक्वेशन में, तो सात ए माइनस छः बी यानी सात बारह चौरासी, चौरासी माइनस सिक्स बी बराबर चौबीस, यानी सिक्स बी बराबर चौरासी माइनस चौबीस यानी सिक्स बी बराबर साठ, यानी बी बराबर कितना हो जाएगा दस के। अब ए की हमारी वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई। ए और बी की वैल्यू आने के बाद अगर हम इस स्टेटमेंट में रखते हैं, हमें लाना कितना था ए माइनस बी बराबर टू के, हमने वैल्यू पुट करी ए माइनस बी बारह के माइनस टेन के, कितना आया टू के। बोलो सेटिस्फाई हुआ या नहीं? आपने कहा बिल्कुल सेटिस्फाई हुआ। तो हमारा ये पहला स्टेटमेंट सही। सिमिलरली आप सेकंड स्टेटमेंट की एम एन ए मतलब ए और बी को छोड़ के बाकी सबकी वैल्यूज रख के हमारे दो स्टेटमेंट दो इक्वेशन बनेंगे और तीसरा इक्वेशन हमारा ये बनेगा। दो इक्वेशन से ए और बी की वैल्यू निकाल के तीसरे स्टेटमेंट में रखेंगे, अगर सही हो गया तो हमारे दोनों स्टेटमेंट सही है, अदरवाइज पहला तो सही है। ये इस प्रश्न में क्या कहा गया, कहा गया एक ट्रेन है जो बहत्तर पॉइंट छः किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ती है। किलोमीटर प्रति घंटे का मतलब एक घंटे में बहत्तर पॉइंट छः किलोमीटर दौड़ती है। तो कहा गया कितने किलोमीटर ट्रेवल करेगी, पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट मतलब एक बटे चार घंटे। अगर एक घंटे में बहत्तर पॉइंट छः किलोमीटर तो एक बटे चार घंटे में एक बटे चार गुणे बहत्तर दशमलव छः, बहत्तर का एक चौथाई अट्ठारह दशमलव छः का वन फाइव, तो इतना किलोमीटर दौड़ेगी पंद्रह मिनट में। अगला प्रश्न भी अच्छा है, not bad. कहा गया एक कास्क है जिसको शराब से भरा गया है, उसमें से एक सौ आठ दशमलव सात पाँच लीटर पहले निकाला गया और उसको वाटर से रिप्लेस कर दिया गया। फिर जो मिक्सचर आया उसमें सत्तासी लीटर फिर से निकाला गया और पानी से रिप्लेस कर दिया गया। कहा गया ratio of wine to water in the cask is three ratio two, how many litres of wine did the cask initially hold. देखो समझो बात को, अगर मान लो कुछ मात्रा रही होगी, मान लो कि हम मान लेते हैं शराब की शुरू में एल लीटर मात्रा थी, उसमें से पहले निकाला कितना गया एक सौ आठ दशमलव सात पाँच, यानी इतने लीटर निकाला गया।
यानी कितना हिस्सा निकाला गया टोटल का, एक सौ आठ दशमलव सात पाँच बटे एल। जैसे अगर हम कहें पाँच लीटर कहीं पे कोई चीज़ था, तीन लीटर निकाला गया, यानी कितना हिस्सा निकाला गया, तीन आउट ऑफ पाँच। अब बचा कितना, one minus three by five, यानी one minus one zero eight point seven five. अब ये मात्रा बची वाइन की, इसमें से फिर से सतासी लीटर निकाला गया, यानी सतासी लीटर निकाला गया आउट ऑफ एल और वन माइनस। अगर केवल सतासी लीटर निकाला जाता तो इतना, अगर केवल एक सौ आठ लीटर निकाला जाता तो इतना बचता, लेकिन दोनों निकाला गया, पहले इतना निकाला गया फिर इतना, यानी सक्सेसिव निकाला गया, तो ये गुणे में कर देंगे, ये रिजल्टेंट मात्रा बचेगी किसकी, शराब की। शराब और पानी का रेशियो जब ये सब निकाल लेते हैं तो शराब और पानी का रेशियो तीन रेशियो दो बचता है, यानी तीन लीटर अगर शराब है तो दो लीटर पानी है। It means कि तीन हिस्सा आउट ऑफ तीन दो पाँच, यानी तीन बटे पाँच हिस्सा क्या बचता है आपका, शराब बचता है। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना है, दिमाग लगाओगे तो आपके लिए इजी रहेगा, अगर दिमाग नहीं लगाओगे तो कैलकुलेटिव बन जाएगा। देखो जो भी ऑप्शन होगा ना, एल की जो भी वैल्यू होगी, आपसे यही तो पूछा गया कि कितने लीटर शराब थी, यानी एल की वैल्यू पूछी गई। एल जो भी होगा आपको यहाँ पे दिख रहा है तीन बटे पाँच, तो पहला आपकी चीज, पहली चीज़ जो आपके दिमाग में जानी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि एल की जो भी वैल्यू होगी वो सत्तासी से भी कटेगी, एक सौ आठ दशमलव सात पाँच से भी। मोस्ट प्रोबेबली, मोस्ट प्रोबेबली इस वजह से कह रहा हूँ कि हो सकता है इनके साड़ी बनने के चक्कर में ना भी कटे। अगर हम पाँच सौ बाईस को काटें तो सतासी छः, सात छः के बयालीस, छः अट्ठे अड़तालीस बिल्कुल कट रहा है। एक सौ आठ से काटेंगे, एक सौ आठ पंजे नहीं कटेगा। सतासी से तीन सौ अड़तालीस काटेंगे, सात के टेबल में आठ आता है यूनिट डिजिट में नहीं आता तो ये नहीं कटेगा। अगर चार सौ सत्तर पे आते हैं, सतासी से चार सौ सत्तर नहीं कटेगा, पूरा पूरा कटना चाहिए। अगर हम चार सौ पैंतीस की बात करें तो ये कट रहा है एक सतासी पंचे, एक सौ आठ चौको चार सौ और चार अट्ठे बत्तीस तीन पैंतीस, चार सौ पैंतीस, इससे भी कट जाए, यानी एल की वैल्यू हो गई चार सौ पैंतीस। अब अगर हम वैल्यू रखें तो इधर तीन बटे पाँच आना चाहिए, रखते हैं वन माइनस सतासी बटे चार सौ पैंतीस यानी एक माइनस एक बटे पाँच, वन माइनस एक सौ आठ चौको चार सौ बत्तीस यानी एक बटे चार बचेगा। इसको सॉल्व करोगे ये बचेगा चार बटे पाँच, इधर बचेगा तीन बटे चार, चार चार कट गया, आंसर कितना है तीन बटे पाँच, यानी एल की वैल्यू कितनी हो गई चार सौ पैंतीस। बोलो क्लियर है? किसी के दिमाग में ये भी आ सकता है कि सर ये बताओ कि हम वैल्यू पुटिंग ना करते तो कर सकते थे वैसे भी, लेकिन कैलकुलेटिव हो जाता। कहा गया what would be annual interest occurred on a deposit of this one in a bank that pays twenty two percent per annum rate of simple interest. कहा गया twenty two percent, twenty two percent per annum rate of simple interest pay करता है, चौबीस हजार पाँच सौ पचास रुपये पे कितना ब्याज देगा? देखो बीस परसेंट इसका कितना हो जाएगा, पांचवा हिस्सा, पांचवा हिस्सा कितना हो जाएगा, पाँच चौको उनचास सौ दस हो जाएगा। बीस परसेंट उनचास सौ दस यानी बीस परसेंट पांचवा हिस्सा। अगर बीस परसेंट उनचास सौ दस है तो दो परसेंट कितना बचेगा, चार सौ इक्यानवे। तो बीस और दो पूछा गया था यानी बाईस, तो जोड़ेंगे एक नौ एक दस, नौ चार तेरह एक चौदह, एक चौवन सौ एक रुपये ब्याज मिलेगा। क्या कहा गया? कहा गया कॉस्ट प्राइस अट्ठाईस आर्टिकल का एक्स आर्टिकल के सेलिंग प्राइस के बराबर है, प्रॉफिट चालीस परसेंट है, तो आपको बताना है कि एक्स की वैल्यू क्या होगी। देखो अगर कहा जाए कि कुछ वस्तुओं का क्रय मूल्य कुछ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी अट्ठाईस वस्तुओं का क्या क्रय मूल्य एक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो आप हमेशा जानना कि सेलिंग प्राइस 28 और कॉस्ट प्राइस एक्स हो जाएगा, लेकिन हमें पता है कि प्रॉफिट 40% का है, यानी कि 40% प्रॉफिट पे बेचने पे कोई चीज़ 28 की बिकती है, यानी किसी चीज़ का 140% 28 है। अगर किसी चीज़ का 140% 28 है तो हम कह सकते हैं कि 10% 2 हो जाएगा, यानी 100% कितना हो जाएगा 100, यानी यहाँ से हमारा कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, समझो बात को, अगर ऐसे मैंने थोड़ा गलत कह दिया, हमने कहा 140% 28 है, यानी 14% कितना हो जाएगा 2.8, यानी 1% कितना हो जाएगा 0.2, तो 100% कितना हो जाएगा 20, यानी x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 20। ऐसे कह सकते हैं। अरे देखो हमने कहा सेलिंग प्राइस 28 है, कॉस्ट प्राइस एक्स, एक्स पे कितने परसेंट प्रॉफिट लिया गया 40%, यानी एक्स इंटू चालीस परसेंट मतलब 5 का खरीदा तो 7 का बेचा, ये बराबर 28 आ गया, तो ऐसे सात चौको अट्ठाईस, एक्स बराबर चार पंजे बीस, तो एक्स की वैल्यू 20 हो गई। How many pair of natural numbers X Y exist such that X is greater than Y and product of X Y and H C F of X and Y is 2520। प्रश्न ध्यान से देखना, मैथमेटिक्स अगर आपको आती है तो बहुत इंटरेस्ट आएगा इस प्रश्न में। कहा गया एक्स और वाई के ऐसे कितने पेयर एग्जिस्ट करते हैं जिस प्रकार से कि X is greater than Y है और जो एक्स वाई और इसके मासा यानी एच सी एफ का गुणनफल 2520। देखो दो संख्याओं का अगर मासा मैं मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए एच है, तो पहली संख्या को एच ए लिख सकते हैं, दूसरी संख्या को एच बी लिख सकते हैं, यानी एक्स मान लो ये है और वाई ये है, और उनका एच सी एफ कितना हो जाएगा एच हो जाएगा। ठीक है, बस ये पता होना चाहिए ए और बी जो है वो कोप्राइम नंबर है, ए और बी क्या है कोप्राइम, यानी इनका कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। साथ ही साथ कहा गया कि x is greater than Y यानी H A will be greater than H B, अगर एच ए एच बी से बड़ा यानी हम कह सकते हैं A is greater than B लेना है। अब हम फटाफट लिख देते हैं इनके गुणनफल को, एक्स वाई और इसके एच सी एफ का जो गुणनफल है 2520 है, यानी H A into H B into H बराबर 2520। 2520 को क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं, 2 से कितना बचेगा 1260, 2 से 630, 2 से 315, 3 से 105, 3 से 35, 5 से 7 और 7 बचे। यानी हम कह सकते हैं H cube into A into B बराबर 2 का क्यूब गुणे 3 का स्क्वायर गुणे 5 गुणे 7। अब आपके पास दो चीज़ें हैं, अगर एच क्यूब बराबर 2 क्यूब गुणे 3 स्क्वायर गुणे 5 गुणे 7 है तो आप कह सकते हैं एच बराबर 2, तो केस नंबर 1 हो गया, एच बराबर दो, एच बराबर अगर हम दो ले लेंगे तो यहाँ से हमारा ए इंटू बी बराबर तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात मिलेगा। और <clears throat> तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात जिसका ए और बी को प्राइम है, तो आपको क्या काम करना है, एक बार ऐसा लिख सकते हैं तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात। तो हम यहाँ से एक, हमें पता है A is greater than B लेना है, तो एक बार ए को इतना ले लेंगे, बी को एक ले लेंगे, यानी ए बराबर इतना, बी बराबर एक। दूसरे केस में क्या करेंगे, ए बराबर क्या काम करेंगे, तीन स्क्वायर को एक साइड में ले लेंगे, पाँच और सात को एक साइड में ले लेंगे, यानी पाँच गुणे सात और एक तीन स्क्वायर। ये ए की वैल्यू लिख रहा हूँ, ये बी की, ठीक है, एक साइड में ए की लिख रहा हूँ, एक साइड में बी की। अगर ए गुणे बी बराबर तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात है तो हम कह सकते हैं ए बराबर तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात, बी बराबर एक, पहला केस। दूसरे केस में ए बराबर पाँच गुणे सात, बी बराबर तीन स्क्वायर। फिर तीसरे केस में तीन स्क्वायर गुणे पाँच और एक जगह सात हो गया, और चौथे केस में तीन स्क्वायर गुणे सात और ये पाँच हो गया। ए और बी की वैल्यूज आ गई, एच की वैल्यू आ गई। अब आप इन पे यानी कि एम ए की वैल्यू इतनी, ए की वैल्यू इतनी, ए की वैल्यू इतनी, ए की वैल्यू इतनी हो सकती है। सिमिलरली ये वाला बी की वैल्यू हो सकती है और एच की वैल्यू एक है। केस नंबर एक से हमें चार पेयर मिल जाएगी ए और बी के। अगर चार पेयर ए और बी के मिल रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि एच ए और एच बी के भी चार पेयर होंगे। तो यहाँ तक तो प्रश्न सही था। केस नंबर टू पे आते हैं। <clears throat> केस टू ये इंपॉर्टेंट है और यही प्रश्न को थोड़ा सा क्लिष्ट बना के, ठीक है। अगर हम इस संख्या को एच क्यूब गुणे ए गुणे बी बराबर दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात था, हम इसको लिख लेते एक का क्यूब गुणे दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात। तो यहाँ से एच बराबर एक भी तो हो सकता था थोड़ी देर के लिए, यानी केस नंबर टू एच बराबर एक, यानी इनका मासा एक है। अगर मासा एक है तो को प्राइम नंबर मिलेंगे, मासा एक होने का मतलब को प्राइम नंबर मिलेंगे। को प्राइम नंबर होने का मतलब कि ए और बी का अगर मासा एक है, इसका मतलब एक केस में ए बराबर कितना हो जाता, दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात और बी बराबर हो जाता है एक। दूसरे केस में ए बराबर हो जाता दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर गुणे पाँच और बी बराबर हो जाता सात। तीसरे केस में ए बराबर हो जाता दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर और ये हो जाता पाँच गुणे सात। और तीसरे केस में क्या हो जाता, चौथे केस में क्या हो जाता, दो क्यूब वाला हो गया। अब एक बार तीन स्क्वायर के साथ देखते हैं, तीन स्क्वायर के साथ में अगर हम देखेंगे तो ए बराबर हो जाएगा दो क्यूब गुणे पाँच गुणे सात, बी बराबर हो जाता तीन का स्क्वायर। एक बार हो जाता दो क्यूब गुणे सात, बी बराबर हो जाता तीन स्क्वायर गुणे पाँच, ठीक है। एक बार हो जाता ए बराबर यहाँ पे हो जाता, ये बी बराबर हो जाता। एक बार ए बराबर हो जाता टोटल कितने वो मिलते, एक बार दो क्यूब को छोड़ते इसको ले लेते, फिर एक बार तीन स्क्वायर को छोड़ते इसको ले लेते, फिर एक बार हमें को प्राइम लेना है ना, को प्राइम लेने के लिए हमें क्या करना पड़ता, हमें सीधे सीधे एक एक फैक्टर को छोड़ते छोड़ते फिर आगे बढ़ते रहते, हमें मिलता रहता। हमने क्या कहा, एक बार दो क्यूब को लिया, फिर तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात एक ले लिया। दूसरे केस में दो क्यूब लिया, तीन स्क्वायर लिया, पाँच लिया, सात इधर बी की वैल्यू ले ली। एक बार दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर लिया, इधर पाँच गुणे सात ले लिया। फिर हमने क्या किया, दो क्यूब गुणे पाँच गुणे सात लिया, इधर तीन स्क्वायर ले लिया, फिर दो क्यूब गुणे सात लिया, इधर तीन स्क्वायर गुणे पाँच ले लिया। ऐसे हम कह सकते थे कि तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात ले लिया और इधर दो का क्यूब छोड़ दिया। सिमिलरली अब दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर एक जगह पैंतीस ले लेते, एक बार दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर गुणे सात ले लेते, यानी टोटल कितने केस बनते हैं ये काउंट करने के लिए ये मैंने नंबर ऑफ केसेस गिनाने की कोशिश करी जब एच बराबर एक है। हमेशा याद रखना कि कोई संख्या उसको पहले प्राइम फैक्टराइज करो, प्राइम फैक्टराइज करने के बाद यहाँ पे अगर पहले वाले केस में अगर हम बात करें एच बराबर जब दो था तो यहाँ पे कितने प्राइम फैक्टर बन रहे थे तीन सौ पंद्रह के, एक दो तीन। प्राइम फैक्टर नहीं मतलब कितने प्राइम नंबर आ रहे थे उसके फैक्टर में, तीन। तो अगर प्राइम नंबर्स की संख्या x हो तो उसके टोटल को प्राइम फैक्टर कितने होंगे, टू के पावर x माइनस वन, ये याद रखना। तो यहाँ पे कितने बन रहे थे, तीन, x बराबर कितना हो गया तीन, तो दो के पावर तीन माइनस एक यानी कि दो के पावर दो, यानी चार फैक्टर ऐसे होंगे जो को प्राइम होंगे। तो हमें मिला एक दो तीन चार। सिमिलरली अगर हम इधर जाएं तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे अगर हम h बराबर एक ले ले रहे हैं तो हमारे पास a इंटू बी कितना मिल रहा है, दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात, दो क्यूब गुणे तीन स्क्वायर गुणे पाँच गुणे सात, यानी इसके कितने प्राइम फैक्टर हैं एक, मतलब प्राइम नंबर कितने आ रहे हैं दो तीन चार, तो इसके कितने को प्राइम फैक्टर बनेंगे, x बराबर यहाँ पे कितना है चार। अगर किसी संख्या को फैक्टराइज करने पे उसमें चार प्राइम नंबर्स आ रही हैं तो उसके कितने को प्राइम फैक्टर होंगे, टू टू दी पावर चार माइनस एक, क्योंकि x प्राइम नंबर आती है तो टू के पावर एक्स माइनस वन होते हैं। तो यहाँ पे चार था तो टू पावर चार माइनस एक यानी दो के पावर तीन यानी आठ फैक्टर होंगे। तो मैंने कुछ एग्जांपल दे दिया, एक दो तीन चार पाँच छः और दो आपको देखना है आठ। तो टोटल कितने पेयर बनेंगे, तो हम तो कहेंगे उस हिसाब से बारह बनने चाहिए, लेकिन यहाँ ऑप्शन में चार था तो उन्होंने एच बराबर दो वाला केस केवल लिया, एच बराबर एक वाला नहीं लिया। अब आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा बाकी के दोनों फैक्टर्स कौन से होंगे और आगे इस पर कौन कौन सा और मतलब इसके कौन कौन से आंसर और सही थे। अब अगर ऑप्शन में तीन चार पाँच छः था तो इस हिसाब से तो चार सही है, लेकिन वैसे इसका सही आंसर चार ना होके कितना होना चाहिए, चार फैक्टर इधर हमें मिले थे और आठ फैक्टर इधर मिलते, टोटल बारह फैक्टर होने चाहिए। समझ आ गया आपको? मैं फिर से बता रहा हूँ, अगर किसी संख्या को फैक्टराइज करा, ए पावर एन मिला, बी पावर एम मिला मान लो, और सी पावर क्यू मिला, और ए बी सी तीनों प्राइम नंबर हैं, तो इसके कितने को प्राइम फैक्टर होंगे, टू पावर, मान लो ऐसे डॉट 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 एक्स होते, एक्स प्राइम नंबर मिलते तो two power x minus one इसके को प्राइम फैक्टर्स होंगे, ये ध्यान रखना। अगर किसी संख्या को फैक्टराइज करने पे उसके x number of prime numbers उसके फैक्टर में आती हैं तो उसके कितने को प्राइम फैक्टर होंगे, two power x minus one. ये देखिएगा क्या कहा गया, कहा गया दस लोगों की औसत आयु सत्ताईस वर्ष थी, एक दोस्त चला जाता है तो एवरेज आयु पच्चीस वर्ष बचती है। सत्ताईस थी, अभी बची कितनी, पच्चीस। कितने लोगों की, नौ लोगों की। यानी एक दोस्त के जाने से इनको दुख ना हुआ, इनकी एवरेज आयु दो से कम हो गई। यानी कि जो ये फ्रेंड था सबके हिस्से का दो दो लेके चला गया, यानी वो जब आता है तो सबके हिस्से पे, नौ लोगों के हिस्से पे वो सत्ताईस तो लेके आता ही आता है, साथ ही साथ क्योंकि वो उसके आने पे अगर हम बात करें तो ऐसा हम बात कर सकते हैं कि वो सत्ताईस लेके आता है और साथ ही साथ नौ लोगों के लिए दो दो वर्ष लेके आता है, यानी कि सत्ताईस तो लेके आता है, या ऐसे ना समझो नौ लोगों की पच्चीस थी, एक के आने से सत्ताईस हो गया, यानी दो बढ़ गए, यानी वो <coughs> कितने लोगों के हिस्से पे दो दो लेके आया, एक अपने हिस्से का दो लेके आया और एक अपने हिस्से का दो लेके आया और बाकी नौ लोगों के भी तो हिस्से पे दो दो चढ़ा है, तभी तो एवरेज बढ़ने का मतलब कि सबकी बढ़ी, अगर एवरेज घटने का मतलब सबकी घटी। तो एवरेज अगर बढ़ा है तो यानी कि वो कितना लेके आया, पच्चीस तो लेके आया ही आया, साथ ही साथ दस लोगों के लिए दो दो वर्ष और लेके आया, यानी बीस वर्ष और लेके आया, यानी उसकी आयु कितनी है, पच्चीस बीस पैंतालीस, ऐसे समझे। या फिर घटने पे आए तो सत्ताईस थी पच्चीस हो गई, यानी दो दो घट गई। एक के जाने से कितने लोगों की आयु पच्चीस हुई, कितने लोगों की औसत आयु पच्चीस हुई, नौ लोगों की, यानी कि उसके वो कितना ज़्यादा लेके गया, नौ दूनी अट्ठारह, यानी कि उसके जाने से अगर अट्ठारह जा रहा है तो आएगा तो अट्ठारह जुड़ तो जाएगा, यानी वो कितना लेके आएगा, सत्ताईस तो लेके आएगा ही आएगा, और प्लस में अट्ठारह यानी पैंतालीस वर्ष हो जाएगा। समझ आया। कहा गया एक भिन्न है जिसके अंश को पच्चीस परसेंट हर को दस परसेंट से घटाया जाए तो <coughs> नया फ्रैक्शन पच्चीस बटे चौबीस बचता है। कोई भी धन था ए, पच्चीस परसेंट बढ़ाया गया यानी एक दशमलव दो पाँच हो गया, और हर को दस परसेंट से घटाया गया यानी बी ना रह के बी हो गया जीरो पॉइंट नाइन जीरो, तो ये जो भिन्न है वो बचती है पच्चीस बटे चौबीस। तो आपको बताना है ए बटे बी की वैल्यू क्या। ऐसे प्रश्नों को करने के लिए कोई टेंशन नहीं लेना है। पच्चीस से काटना है पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, किससे काटना है छः से, छः चौको चौबीस, छः से पंद्रह, पाँच से कटा या तीन, तीन इधर चला जाएगा, ए बटे बी बराबर तीन बटे चार हो गया। मैंने क्या बोला था आपसे कि प्रश्न आसान भी रहेंगे, टफ भी रहेंगे, एच सी एफ निकालना है। मैंने आपको क्या बताया, छत्तीस को क्या लिख सकते हैं बारह गुणे तीन, एक सौ आठ को क्या लिख सकते हैं बारह गुणे नौ, इसको क्या लिख सकते हैं बारह गुणे तेरह। एच सी एफ क्या होता है, एच सी एफ होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी सबसे बड़ी संख्या जो तीनों में कॉमन आ रही है। कौन सी कॉमन आ रही है, बारह, यानी इनका एच सी एफ कितना हो गया बारह। बोलो।